कि हाई गाइज वेल्कम टुमाराज चैनल तो बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि करो उसका रिव्यू क्योंकि मैंने बहुत दिनों से इसको यूज किया हुआ है कम से कम मेर को लगबग हो गए एक से देड़ साल हो गए इप्सन येलवन 670 printer की यूज करते हुए तो अभी तो लोगों ने पूचा कि कैसा performance है किस टाइब की प्रिंट्स मिलते हैं quality of printing कैसा है तो आज सोचा कि मैं चलो बनाता हूं रिवी वीडियो और एप्सन येलवन 670 पर येल 670 printer पर जो है इन बिल्ट टैंक इंजेक्ट प्रिंटर जो आप इसमें कलर प्रिंट्स चरॉक्स प्रेश सकते हो लाइक ब्लाक और प्रिंट्स पोटो प्रिंट्स कर सकते हो क्लावड कर सकते हो एंड मैंनी मोर तो आप लोग यहां पर यह वाइफाइप रहे हैं आप देख सकते हैं यह वाइफाइप प्रिंटर और यह है ब्लैक और सी एम वह कलर है मतलब वाइफार एलो एम फॉर मैंगंडा और सी फॉर कौन सा इसी का देखना पड़ेगा और यह बीके मतलब ब्लैक पिंक है तो आज इसका लगबग अभी टैंक का सभी खतम हो चुका है और इसमें आप देखते हैं कि इसके आप तक कितने मैंने प्रिंट लिए है अब तक तो मैंने टोटल अभी देख सकते हुए हैं पर इतना थोड़ा इंक बचा भी हुआ है यहां पर थोड़ा यह ब्लैक मैंने थोड़ा रिफिल कर लिया तो बीच में बहुत ज्यादा नहीं कम से कम 10-20 ml डाला होगा क्योगल तो मैंने कंपनी का इंक डाला है तो आफ लोग यहां पर देख सकते हो setting जो भी है है हाँ से operate होता है थो अभी मैं दिखाता हूं को कि रेंट सेटिंग्स कहां पर ओके सेटिंग्स में गए तो यहां पर प्रिंट काउंटर करके तो हम इसको क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हो टोटल मैंने फुल जब तक अभी मैंने कंपनी के साथ जो काट्रेजर सिंग के बॉटल जो आए थे तब हमने यह निकालाता मतलब जितना फुल होने के बाद अब तक मैंने इन टोटल 3412 पेज़स आफ प्रिंट्स निकाले हैं लाइक ब्लाक और वाइट हो गया 1380 और कलर प्रिंट्स हो गए सब्सक्राइब तो मैंने अब तक मतलब इसमें फोटोग्राफ हो गए इसमें प्रिंट्स हो गए सारे कुछ आगे इसके अंदर तो मेरा तो यूसेज बहुत ज्यादा था तो आप लोग देख सकते मतलब आप लोग एक टैंक फूल करने में कितने अपने अब तक निखा लें अभी इसमें है चल रहा है मतलब अभी एक कम से कम एक सो पेजस जा सकता है मेरे ख्याल से क्यों बोलता है आप लोग यहां पर देख सकते हो कि इंक अभी भी बैलेंस है देखे यह थोड़ा कम हो गया यह दो इंक है इसमें भी मैंने थोड़ा रिफिल किया तो पुरा ही एमटी हो गया था यह तीन है अभी तो आप लोग सोच सकते हो कि मैंने अब तक कितने प्रिंट्स लिया है तो मैंने सर्वीस सेंटर को कॉल किया तो यह द्रॉबैक जो इनकô है सर्वीस सेंटर का रिसपांस ठीक नहीं नहीं इस ना done कॉलीट्या में महरा सर्वीस संटर का थीक नहीं मतौंther लोकल का सेटिंग्स में थोड़ा प्रॉब्लम था वो मैंने करेक्ट कर लिया आलाइनमेंट है आलाइनमेंट जो बोलते हो तो बाकि सब ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं अभी हम लोग इसको रिव्यू में मतलब प्रिंटर कॉलिटी है अच्छी है यूज किर सकते हैं अगर आफीस य सब्सक्राइब करना ना भूलना थैंक यू प्रॉब्लम Um माग च्छी णिएफåँ ना सब भीका मेंस बपार आलाइनमेंट बाभी हम स related इव्यून में के बाल सकते हैं ना ना चार आलाइन है 993 था ग्राफी संपार